अस्सलाम वालेकुम। टेंथ क्लास का फर्स्ट चैप्टर है आज हमारे पास chemicalequilibrium. इसका पहला लेक्चर है हमारा। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन में कुछ बेसिक डिफाइन है जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के लिए इम्पॉर्टेंट है। पहले डिफाइन है हमारे पास complete reaction, मुकम्मल reaction. A reaction in which all reactants are converted into product is called a complete reaction. एक ऐसा रिएक्शन जिसमें सारे रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में चेंज हो जाते हैं, तब्दील हो जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? complete reaction, मुकम्मल रिएक्शन। मतलब सारे रिएक्टेंट्स रिएक्ट करके प्रोडक्ट में चेंज हो जाते हैं और कोई भी रिएक्टेंट बाकी नहीं बचता। फॉर एग्जांपल हमारे पास है मीथेन ch4, ठीक है, इसे हम सुई गैस भी कहते हैं जो घरों में हम इस्तेमाल करते हैं। मीथेन को जब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाया जाता है, ठीक है, तो ये रिएक्शन होगा इनके दरमियान। इससे हमारे पास बनता है CO2, carbon dioxide plus water, plus यहाँ पे हमें हीट भी मिलती है जिसे हम डिफरेंट पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, लाइक खाना वगैरह बनाने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं या गाड़ियों में इस्तेमाल होती है। तो ये सारी की सारी मीथेन किस में कन्वर्ट हो जाएगी? CO2, H2 और प्लस हीट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये रिएक्शन क्या होगा? complete reaction. इसी तरह अगर हमारे पास ये दूसरा रिएक्शन है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को आपस में रिएक्शन करवाया जाए in the presence of PT, platinum एक कैटलिस्ट है जो इन दोनों को आपस में रिएक्शन करने में हेल्प करता है, तो इससे हमारे पास क्या बन जाता है? H2O, water, ठीक है। इक्वेशन बैलेंस करने के लिए देखें यहाँ पे ऑक्सीजन दो है और यहाँ पे एक है, तो इसे दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ऑक्सीजन दो हो गए, हाइड्रोजन चार हो गए, लेकिन इधर कितने हैं? दो, तो रिएक्टेंट में भी दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। प्लाटिनम मैंने कहा ये एज अ कैटलिस्ट काम कर रहा है। कैटलिस्ट क्या होता है? हम कहते हैं वो सब्सटेंस, वो शय जो किसी भी केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप कर दे और ख़ुद उसमें यूज़ ना हो, मतलब वो इस्तेमाल इस सेंस में ना हो कि रिएक्शन के बाद वो ख़त्म हो जाए, लेकिन वो ख़त्म नहीं होनी चाहिए। वो जो कैटलिस्ट है वो सब्सटेंस होगी जो ख़ुद ख़त्म नहीं होगी, ठीक है, तो उसे हम कैटलिस्ट कहते हैं। ऐसी सब्सटेंस जो ड्यूरिंग अ केमिकल रिएक्शन ख़ुद यूज़ नहीं होती, ठीक है, मतलब ख़त्म नहीं होती, पहले रिएक्शन, रिएक्शन स्टार्ट होने से पहले और रिएक्शन स्टार्ट, एंड होने के बाद भी वो चीज़ क्या रहती है, एज सच मौजूद रहती है, वो चीज़ कैटलिस्ट कहलाएगी। नेक्स्ट है हमारे पास ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, why most chemical reaction do not go to completion, या इसी को ही कहा जाता है कि, अ, why reversible reaction, uh, do not go to completion. जो रिवर्सिबल रिएक्शन है वो कंप्लीट क्यों नहीं होते, ठीक है, ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट है। In chemical reaction products recombine to form reactants, यहाँ पे स्टूडेंट्स आएगा रिएक्टेंट्स बनाना शुरू कर देते हैं, Hence most chemical reaction do not go to completion. इस वजह से ज़्यादातर रिएक्शन जो है वो कंप्लीट नहीं होते। इसके एग्जांपल चले मैं लिख देता हूँ आपके पास। यहाँ पे देखें, ये है मेरे पास नाइट्रोजन और ये है मेरे पास हाइड्रोजन। इनको जब हम रिएक्शन कराते हैं ना आपस में, तो इससे बनता है ammonia two N H three. Equation balance करने के लिए टू लगाया है, नाइट्रोजन इधर दो हैं, इधर एक था, तो दो से मल्टीप्लाई कर दिया। अब हाइड्रोजन इधर टोटल सिक्स हो गए हैं, इधर टू हैं, इधर थ्री से मल्टीप्लाई करना है। ये रिएक्शन है हमारे पास रिवर्सिबल। शुरू में क्या था, हमारे पास सिर्फ नाइट्रोजन और हाइड्रोजन था, जब इनको हमने मिक्स किया तो इससे अमोनिया बना। जैसे ही अमोनिया बना तो थोड़ी देर बाद अमोनिया ने दोबारा जो है डिकम्पोज होकर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बनाना शुरू कर दिया। तो रिएक्शन क्या होना शुरू हो गया, रिवर्स होना शुरू हो गया। हालांकि अगर क्या होता कि सारा हाइड्रोजन और सारे नाइट्रोजन मिलके एन एच थ्री बनाते तो रिएक्शन कंप्लीट हो जाना चाहिए था, लेकिन रिएक्शन क्या होना शुरू हो गया, रिवर्स। प्रोडक्ट ने दोबारा क्या करना शुरू कर दिया, रिकम्बाइन होकर या डीकम्पोज होकर दोबारा रिएक्टेंट्स बनाना शुरू कर दिए। तो इस वक्त इस वजह से ये रिएक्शन जो है वो क्या है, कंप्लीट नहीं होता। मतलब रिएक्टेंट्स भी रह जाते हैं और कुछ प्रोडक्ट्स भी बन जाते हैं। तो ऐसे रिएक्शंस को हम कहते हैं कि ये कंप्लीट नहीं होते। सेकंड हमारे पास एक शॉर्ट क्वेश्चन है, environmental system depends upon equilibrium phenomenon, give example. जो हमारे इन्वायरमेंट के अंदर कुदरती मजहर मतलब कुदरती रिएक्शंस हो रहे हैं कुछ, वो क्या हैं, इक्विलिब्रियम की हालत में हैं। कोई चंद एक एग्जांपल लिखें। Many environmental system phenomenon are due to equilibrium. बहुत सारे हैं जी। कौन सा पहली एग्जांपल है हमारे पास, for example an equilibrium is present in atmosphere between plants and other animals. Plants पौधों और दूसरे एनिमल्स जानवरों में, लाइक इंसान या बाकी जानवर, ठीक है, उनमें क्या है, एक इक्विलिब्रियम है। प्लांट कंज्यूम सी ओ टू, पौधे क्या इस्तेमाल करते हैं जी, carbon dioxide, which is produced by human beings and other animals. जो इंसान और दूसरे जानवर जो हैं वो क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। आपको पता है कि ह्यूमन बीइंग्स में और बाकी जो ऑर्गेनिजम्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म एनिमल्स हैं, उनके अंदर एक प्रोसेस होता है जिसे हम respiration बोलते हैं। respiration के नतीजे में क्या होता है कि प्लांट्स, एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग्स क्या करते हैं, प्लांट्स भी वैसे respiration करते हैं, तो वो क्या करते हैं, ग्लूकोज को तोड़कर उससे एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, उससे वाटर भी प्रोड्यूस होता है और सी ओ टू भी प्रोड्यूस होती है। ये जो सी ओ टू है ये पौधों को चाहिए photosynthesis करने के लिए, तो पौधे क्या करेंगे, photosynthesis के लिए सी ओ टू को कंज्यूम करेंगे। And animals and human beings using oxygen which is produced due to photosynthesis process in plants. पौधे क्या करते हैं, photosynthesis करते हैं। तो photosynthesis में क्या होता है कि ग्लूकोज प्लस क्या बनती है हमारे पास, ऑक्सीजन। लाइक हमारे पास ये इक्वेशन है photosynthesis की, C O two plus H two O, इससे हमारे पास बनता है C six H twelve O six glucose plus O two oxygen, ठीक है। ये सिंपल सी एग्जांपल मैंने लिख दी है। और यहाँ पे लिखा होता है क्लोरोफिल और सनलाइट, क्लोरोफिल और सनलाइट, ये photosynthesis की इक्वेशन है। अब photosynthesis में ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है, वो ऑक्सीजन इंसान और जानवर अपनी respiration के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, और respiration के नतीजे में क्या बन रहा है, सी ओ टू और एच टू ओ बन रहा है। तो उससे क्या कर रहे हैं, वो पौधे सी ओ टू इस्तेमाल करें। Respiration की इक्वेशन बिल्कुल यही है, लेकिन इनवर जो है वो उल्टी लिखनी पड़ती है हमें। कैसे, ये है C six H twelve O six plus six O two, इससे हमारे पास क्या बन जाता है जी, six C O two plus six H two O plus हमारे पास एनर्जी आ जाती है, ठीक है, जो हमें डेली रूटीन में चाहिए होती है। अब ये वाला प्रोसेस जो है ये है respiration, ये हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर हो रहा है। Respiration के नतीजे में सी ओ टू बनता है और photosynthesis के नतीजे में ओ टू बनता है। जो सी ओ टू है उसे प्लांट इस्तेमाल करते हैं और जो ऑक्सीजन है उसे ह्यूमन बीइंग्स और बाकी एनिमल्स इस्तेमाल करते हैं। ऑक्सीजन पौधे भी इस्तेमाल करते हैं जो वो यूज़ करते हैं अपनी, लेकिन जो एक्स्ट्रा होती है वो बाहर निकाल देते हैं। अब जो एक्स्ट्रा ऑक्सीजन एनवायरनमेंट में आ गई, ठीक है, वो ह्यूमन बीइंग्स ने, एनिमल्स ने यूज़ की, और इन्होंने क्या किया, ह्यूमन बीइंग और एनिमल्स ने, इन्होंने respiration की, ठीक है। तो respiration के नतीजे में सी ओ टू प्रोड्यूस हुई जो प्लांट्स ने यूज़ की। तो ये एक इक्विलिब्रियम इनके दरमियान कायम रहता है। नेक्स्ट लास्ट है हमारे पास, similar equilibrium is present in aquatic, ये सेकंड एग्जांपल है, is present in aquatic system where plants and aquatic animals exchange gases for their existence. Same process है कि पौधे जो पानी के अंदर होते हैं जिन्हें हम aquaticplants कहते हैं, ठीक है, वो भी क्या कर रहे हैं, photosynthesis कर रहे हैं और ऑक्सीजन निकाल रहे हैं वाटर के अंदर, डिसॉल्व हो जाती है वाटर में, और वहाँ से ही वो सी ओ टू जो जानवर पानी के अंदर रह रहे हैं वो भी respiration कर रहे हैं, वो भी सी ओ टू निकाल रहे हैं, तो वो पौधे इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह उनके दरमियान भी एक इक्विलिब्रियम कायम रहता है। ये स्टूडेंट सिंपल सा एक टॉपिक है, आपने याद करना है। अल्लाह हाफिज़।